हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम फ्रैक्शन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि DSSSB exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन है, यदि x अपॉन में y हमें फोर अपॉन में फाइव दे रखा है तो हमें इसकी वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो पार्ट आपको दे रखा है टू वाई माइनस एक्स अपॉन में टू वाई प्लस एक्स, इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो टू वाई माइनस एक्स अपॉन में टू वाई प्लस एक्स, तो आपको करना क्या है, यहाँ पर जो आपको दे रखा है एक्स अपॉन में वाई, तो डिनोमिनेटर में वाई है, तो वाई से ऊपर वाले को भी डिवाइड कर देते हैं नीचे वाले को भी, तो ये हो जाएगा टू वाई अपॉन में वाई माइनस एक्स अपॉन में वाई, नीचे वाले को भी करेंगे टू वाई अपॉन में वाई और प्लस एक्स अपॉन में वाई, तो वाई से वाई तो ये कट जाएगा। ठीक है, यहाँ बचा टू माइनस एक्स अपॉन में वाई, जिसकी वैल्यू हमें दे रखी है फोर अपॉन में फाइव, ऐसे नीचे टू प्लस फोर अपॉन में फाइव। ठीक है, आप क्या करेंगे, अब हम इसका एलसीएम ले लेते हैं। अगर मैं इसका एलसीएम लूँ तो मेरा फाइव आएगा एलसीएम। ठीक है, और इसको करेंगे तो टेन माइनस फोर, ऐसे ही नीचे करेंगे तो फाइव एलसीएम आया, टेन प्लस फोर, फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, तो ये आया हमारा सिक्स अपॉन में फोर्टीन। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये थ्री अपॉन में सेवन। तो इस पूरे को सॉल्व करके तो थ्री अपॉन में सेवन आ गया। ठीक है, अब हमें करना क्या है, इसमें फोर बाय सेवन भी ऐड करना पड़ेगा, तो four by seven plus three by seven, तो ये तो सेवन बाय सेवन हो गया, कैंसिल करके इसका आंसर आ रहा है वन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला है यदि ए बाय बी इक्वल है सी बाय डी के, जो कि फाइव के इक्वल है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ए अपॉन में बी हमें फाइव दे रखा है, तो हमारा अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूं तो ए जो है वो हमारा फाइव बी के इक्वल आएगा। ठीक है, ऐसे ही सी अपॉन में डी जो है वो फाइव के इक्वल दे रखा है, इसको भी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो सी बी हमारा फाइव डी आ जाएगा। ठीक है, सी हमारा फाइव डी आ रहा है और ए बी हमारा फाइव बी आ रहा है, तो हमें वैल्यू निकालनी है three A plus four C upon में three B plus four D की। ठीक है, तो ए की जगह मैं फाइव बी लिखूंगा, तो three into five B plus four into C की जगह क्या लिख देंगे, फाइव डी, तो फाइव डी लिख दिया। ठीक है, नीचे वाला हम सेम रखेंगे three B plus four D. अब ऊपर अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो ये जाएगा fifteen B plus twenty D equal to three B plus four D. अब इन दोनों में ऊपर जो है फाइव कॉमन आ रहा है, ठीक है, तो फाइव अगर कॉमन ले लूँगा तो नीचे बचेगा three B plus four D upon में three B plus four D. अब ये पूरा कैंसिल हो रहा है तो इस पूरे की वैल्यू जो आ रही है वो फाइव हो जाएगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, हमें बताना है कि ये किसके बराबर होगा, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन हो गया, सॉल्व करेंगे तो आपका ये मिक्स फ्रैक्शन में दे रखा है, तो जो भी हमारा ये नंबर है आगे वाला one eleven, one hundred and eleven और one thousand one hundred and eleven, इनको अलग अलग से ऐड कर लेंगे। One plus eleven plus one hundred eleven plus one thousand one hundred eleven, और बाकी जो फ्रैक्शन वाला पार्ट है उसको अलग ऐड कर लेते हैं, one half plus half plus half plus half. तो इसको अगर मैं ऐड करूँगा तो कितना आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा फोर थ्री टू वन, ठीक है, एक हज़ार दो सौ चौंतीस। और इसको अगर मैं ऐड करूँगा तो एलसीएम तो टू ही रहेगा, और वन को फोर टाइम करा तो फोर आ गया, कैंसिल करके टू, तो one thousand two hundred and thirty six इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, हमें बताना है कि जो वन अपॉन में two into three plus one upon में three into four plus one upon में फोर इंटू फाइव ये दे रखा है नाइन इंटू टेन तक, तो ये किसके बराबर होगा, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को आप शॉर्टकट ट्रिक से कैसे करेंगे, आपको ये देखना है कि सबसे पहला वाला जो नंबर है ऊपर वन है, सबके ऊपर वन होना चाहिए, और नीचे क्या है, यहाँ टू है, और इन सबके बीच का डिफरेंस भी आप देखिए सेम है, ठीक है, वन वन का डिफरेंस है। तो आपको करना क्या है, जो पहला वाला नंबर है जैसे कि टू है तो वन अपॉन में टू ले लिया, फिर माइनस और लास्ट वाला नंबर, तो हमारा ये वन बाय टेन हो जाएगा। तो इसको एलसीएम लेंगे तो टेन आएगा, तो ये कितना हो जाएगा five minus one equal to four upon में टेन, कैंसिल किया तो टू बाय फाइव इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, इसमें हमें इस पूरे को बताना है सॉल्व करके कितना आएगा। तो इसमें भी जो हमारे पास ये नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन है, इसको हम अलग से ऐड कर लेंगे, ठीक है। कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो छः बार अगर मैं ऐड करूँगा तो nine hundred ninety nine into six हो जाएगा, ठीक है, प्लस अब जो फ्रैक्शन वाले पार्ट है उनको अलग से ऐड कर लीजिएगा, तो three by seven, four by seven, five by seven और सिक्स बाय सेवन। तो ये कितना नौ छः छः निम चौवन, पाँच चौवन और पाँच हमारे हो गए उनसठ, तो ये नौ हो जाएगा, ये पाँच, और फिर ये भी हमारा फिफ्टी नाइन हो गया, ठीक है, ये हो गया। अब प्लस करेंगे, अगर मैं ये पूरा एलसीएम लूँ तो सेवन आएगा, और इन सबको ऐड करूँगा तो कितना जाएगा, ये जाएगा ten twenty twenty one, cancel करा थ्री, तो इसमें अगर थ्री ऐड करूँगा तो है five thousand nine hundred and ninety seven, option number first. अगला है छठा क्वेश्चन है, पी बाई क्यू के रूप में इसको हमें लिखना है, तो हमें दे रखा है वन पॉइंट टू सेवन बार, ठीक है। इसको हमें पी बाई क्यू की फॉर्म में लिखना है, तो इसको कैसे लिखेंगे, देखिए डेसिमल से पहले यहाँ वन है तो इसको मैं ऐसे लिखता हूँ वन प्लस में ज़ीरो पॉइंट टू सेवन बार। अब ये बार जो दो डिजिट के ऊपर है, तो अगर हम इसको पी वाई क्यू की फॉर्म में बदलते हैं तो कैसे बदलते हैं, जितनी डिजिट के ऊपर बार होता है उतने ही डिनोमिनेटर में नाइन आ जाएंगे, ठीक है। तो वन प्लस में ट्वेंटी सेवन ऊपर रहेगा, नीचे आ जाएगा नाइन नाइन, दो डिजिट के ऊपर है तो नाइन नाइन आ गया। अब इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो ये एलसीएम नाइन्टी नाइन आ जाएगा, नाइन्टी नाइन प्लस ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन ही रहेगा, तो ऐड करा सिक्स और वन टू अपॉन में नाइन नाइन, थ्री से कैंसिल हो रहा है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री टू ज़ा सिक्स, ये थ्री थ्री हो गया, फिर करा इलेवन और ये वन फोर, तो चौदह बटे ग्यारह जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, सेम क्वेश्चन है, इसको भी पी वाई क्यू की फॉर्म में बदलना है, फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, तो हमें दे रखा है zero point one two one two one two, ये रिपीट हो रहा है, तो इसको हम लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट वन टू के ऊपर बार, क्योंकि वन टू ही रिपीट हो रहा है। तो इसको भी बताया कि जितने ऊपर बार होगा उतने ही नाइन नीचे आ जाएंगे, तो वन टू अपॉन में नाइन नाइन, क्योंकि दो डिजिट के बाद है तो दो बार नौ आ जाएंगे, तीन से कैंसिल करा चार और ये जाएगा तैंतीस, तो चार बट्टे तैंतीस जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आठवां है, अब बोला कि एक बटे में ग्यारह किसके बराबर होगा, इसको डेसिमल की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, वन और इलेवन यहाँ हो गया, अब वन तो जाता नहीं तो ज़ीरो डेसिमल लगाएंगे तो यहाँ एक ज़ीरो आ जाएगा, अभी भी नहीं जाता तो एक ज़ीरो यहाँ भी लगेगा, एक ज़ीरो यहाँ लगेगा। अब इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन हो गया, फिर माइनस किया, फिर वन आएगा, ठीक है, हमने वन से ही चालू किया तो मतलब कि ये जो है ज़ीरो नाइन ज़ीरो नाइन ये रिपीट होता रहेगा, ठीक है, ये रिपीट होता रहेगा, तो हम इसको लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन के ऊपर बार, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि ज़ीरो और नाइन के ऊपर बार हमें इस ऑप्शन में दे रखा है। अगला है नाइन्थ, अब दो बट्टे पाँच और चार बट्टे नौ के बीच एक भिन्न है, तो हमें बताना है कि ये जो चार फ्रैक्शन हमें दे रखे हैं, ठीक है, इनमें से कौन सा है जो दो बट्टे पाँच और चार बट्टे नौ के बीच में आ रहा है, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे, अब देखिए हमारा जो टू अपॉन में फाइव है, अगर उसको मैं डेसिमल में कन्वर्ट करूँ तो ज़ीरो पॉइंट फोर आएगा, ठीक है। ऐसी फोर अपॉन में नाइन है, इसको करूँगा तो कितना आएगा, डेसिमल चार नौ चौक छत्तीस, ज़ीरो पॉइंट चार, फिर आएगा चार, ठीक है, तो चार चार रिपीट होता रहेगा। तो हमें बताना है कि ज़ीरो पॉइंट फोर और ज़ीरो पॉइंट फोर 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 इनके बीच में कौन सा नंबर है। तो अगर इसको मैं डेसिमल में कन्वर्ट करूँ, ठीक है, तो ये कितना आएगा, ज़ीरो पॉइंट अट्ठाईस हो जाएगा, चार, फिर दो बचा, फिर यहाँ पर आएगा दो, ठीक है, तो ऐसे कुछ आता रहेगा। ऐसे इसको करेंगे तो ये आएगा हमारा ज़ीरो पॉइंट सिक्स कुछ आएगा, तो ये तो हो ही नहीं सकता। ये आएगा ज़ीरो पॉइंट एट समथिंग आएगा, ये ज़ीरो पॉइंट फाइव आएगा। देखिए तो ज़ीरो पॉइंट फोर का मतलब चाल फोर ज़ीरो भी लगा सकता हूँ और ज़ीरो पॉइंट फोर फोर, तो चालीस से चवालीस के बीच में कौन सा आ रहा है, बयालीस ही आ रहा है, ठीक है, तो ये आंसर हो जाएगा इसका करेक्ट। अगला है पाँच बट्टे सात, सात बट्टे नौ, ग्यारह बट्टे तेरह में सबसे बड़ी संख्या पूछी है। तो देखिए यहाँ पर जो है पाँच बट्टे सात है, पाँच और सात के बीच में डिफरेंस हमारा दो का है, सात और नौ के बीच में भी डिफरेंस दो का है और दो और तेरह के बीच में भी डिफरेंस दो का है। अब डिफरेंस सेम आ रहा है तो हमें पूछिए बड़ी संख्या, तो बड़ी संख्या क्या होगी, जो भी बड़े नंबर का डिफरेंस होगा, तो ग्यारह और तेरह का डिफरेंस दो आ रहा है, तो ये सबसे बड़ी संख्या होगी, ठीक है। और इसी केस में अगर छोटी संख्या पूछते तो छोटे नंबर का डिफरेंस जो होता ये हमारी छोटी संख्या होती, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला बिल्कुल ऐसा ही है। अब इसमें बोला सबसे छोटी संख्या कौन सी, तो इनके बीच का डिफरेंस देखिए पंद्रह सोलह एक का डिफरेंस है, यहाँ भी एक का है, एक का है और एक का है, तो सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी, पंद्रह बटे सोलह, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले में बोला यदि रूट वाई इक्वल है फोर एक्स के तो एक्स स्क्वायर अपॉन में वाई क्या होगा, तो root y equal to four x दे रखा है, तो अगर मैं स्क्वायर बोथ साइड कर दूं तो यहाँ भी स्क्वायर करूं तो यहाँ भी स्क्वायर करना पड़ेगा, तो रूट से स्क्वायर हट जाएगा, वाई हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह और एक्स स्क्वायर। तो अब क्या करना है, हमें निकालना है एक्स स्क्वायर अपॉन में वाई, तो ये सोलह हम इधर ले आते हैं, तो यहाँ पर एक बट्टे सोलह और वाई को उधर ले जाएंगे तो एक्स स्क्वायर अपॉन में वाई, तो एक बट्टे सोलह इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे हमारे फ्रैक्शन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.